Hello and welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है पंकज और स्वागत करता हूं north east India के इस development project की इस नए सीरीज में। North East India भारत का एक अहम हिस्सा है जो अपनी ग्रेट डाइवर्सिटी और रिच इन कल्चर के वजह से दुनिया भर में जाना जाता है। हालांकि Infrastructure development के टर्म में आज भी कई सारे चैलेंजेस को फेस कर रही है और इसी चैलेंजेस को सॉर्ट आउट करने के लिए गवर्नमेंट कई सारे इनिशिएट ले रही है, जिससे ना सिर्फ north east india की इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर होगी बल्कि आने वाले समय में रोज़गार के नए अवसर खुलेंगे, बहुत सारे जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेगी। ऐसे में आइए आज की इस वीडियो में north east india के कुछ बड़े और शानदार प्रोजेक्ट को करीब से देखने की कोशिश करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना। तो चलिए दोस्तों, आज की इस north east india की कुछ बेहतरीन प्रोजेक्ट पर गौर करते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। North East India की पहली बड़ी प्रोजेक्ट है palasbharisualkuchibridge brahmaputra bridge project. Assam के कामरूप डिस्ट्रिक्ट के ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर बनाया जा रहा यह bridge extra dose cable bridge के रूप में बना रही है, जो कि एक four lane extra dose cable bridge होगी। यह ब्रिज ब्रह्मपुत्रा रिवर के रास्ते पलसभरी और सुआलकुची को कनेक्ट करेगी, जो कि प्रधानमंत्री मोदी जी अपने कर कमलों द्वारा अप्रैल 2023 में फाउंडेशन स्टोन रखा था। बताया जाता है कि यह ब्रिज 12.21 किलोमीटर अप्रोच रोड का हिस्सा है, जिसमें ब्रिज का लेंथ 3.6 किलोमीटर है, जिसकी बजट यानी कि कॉस्ट 3200 करोड़ होने वाली है। ब्रिज एक ईपीसी बेसिस प्रोजेक्ट है, जिसे नेक्स्ट 48 मंथ में बनाकर पूरा किया जाना है। ऐसे में देखना इंटरेस्टिंग होगा कि यह palasbharisualkuchibridge brahmaputra river bridge project कब तक बनकर तैयार होती है। North East India की दूसरी बड़ी प्रोजेक्ट है brahmaputra expressway project. 890 यानी कि 890 किलोमीटर एक्सप्रेस हाईवे के रूप में प्लान किया गया brahmaputra expressway ब्रह्मपुत्रा रिवर के अलोंग सदिया से डुबरी तक बनाया जाना है। एक्सप्रेसवे 890 किलोमीटर लंबी होगी, जिसे six lane access control highway के रूप में बनाया जाना प्रस्तावित है। ऑफिशियल्स के अकॉर्डिंग प्रोजेक्ट की कॉस्ट चालीस हज़ार करोड़ आने वाली है, जो कि एनएचएआई के देखरेख में बनाया जाना है। अपडेट्स के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस प्रोजेक्ट को अप्रूव कर चुकी है। फिलहाल स्टडी और रिसर्च करने का काम चल रहा है। जल्द ही आसाम गवर्नमेंट इस ब्रह्मपुत्र रिवर को इम्प्लीमेंट करने के लिए काम करेगी, जो कि पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बेसिस पर बनाया जाएगा। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि यह ब्रह्मपुत्रा एक्सप्रेसवे जो कि six lane access control highway के रूप में 890 किलोमीटर के रूप में बनाया जाना है, वो कब तक बनकर तैयार होता है। North East India की तीसरी बड़ी प्रोजेक्ट है sevok rangpo rail link project. Sikkim में बनाया जा रहा रेल लिंक प्रोजेक्ट 45 किलोमीटर लंबा रेल लिंक प्रोजेक्ट है, जो कि सेवोक को रैंगपो से कनेक्ट करेगी।
इस रेल लिंक के अंतर्गत 14 टनल, 22 ब्रिजेस, 5 रेलवे स्टेशंस को बनाया जाना प्रस्तावित है। इस 45 किलोमीटर रेल लिंक में तकरीबन 38 किलोमीटर का हिस्सा तो केवल टनल के रूप में ही होगा, जिसका आज के डेट में टनलिंग का काम 70% का वर्क कंप्लीट कर चुकी है। बताया जाता है कि यह रेल लिंक बनने से सिक्किम पहली बार रेल कनेक्टिविटी से जुड़ेगी, कनेक्ट होगी, जो कि इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2008 में ही की गई थी, बट अनफॉर्चुनेटली इन्वायरमेंट क्लियरेंस और, और भी बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम की वजह से प्रोजेक्ट अटकता रह गया। बट फाइनली फरवरी 2016 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया द्वारा जो अब तक अटक रहा था उसे अप्रूव कर दिया गया और आज तकरीबन 70 से 80% का वर्क कंप्लीट कर चुकी है। उम्मीद है 2024 एंड तक यह प्रोजेक्ट पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगी और पहली बार सिक्किम रेल कनेक्टिविटी से जुड़ेगी। North East India की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है integrated hospitality and convention centre project. Meghalaya के तूरा में प्लान किया गया integrated hospitality convention centre project Meghalaya tourism department द्वारा बनाया जाना है। बताया जाता है कि यह प्रोजेक्ट मेघालय के लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहां एक कन्वेंशन हब होगी, गवर्नमेंट ऑफिसेस होगी, गेस्ट हाउस होगी, फूड कोर्ट्स होंगे, चिल्ड्रन प्ले एरिया होगा और भी कई सारे टूरिज्म सेक्टर को बढ़ाने के लिए और भी कई सारे बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर को इस परिसर के अंतर्गत बनाया जाना है। बनने के बाद निश्चित तौर पर आने वाले समय में यहाँ पर सोशियो इकोनॉमिक हब के रूप में उभर कर आएगा। तो देखना दिलचस्प होगा कि कब तक यह बनकर तैयार होता है। North East India की नेक्स्ट बड़ी प्रोजेक्ट है kamakhyatemple corridor project. Varanasi के काशी विश्वनाथ धाम कॉरिडोर के तर्ज पर प्लान किया गया टेम्पल कॉरिडोर आसाम के गुवाहाटी में सिचुएटेड kamakhyatemple को एक विश्व स्तरीय कॉरिडोर के रूप में बनाया जाना प्रस्तावित है। अभी जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं हूबहू इसे ऐसे ही बनाया जाना है, जो कि आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंता बिस्वा शर्मा जी ने अपने इस वीडियोस को अपने ट्विटर हैंडल और यूट्यूब चैनल पर भी शेयर किया है। ऐसे में जल्द ही इस kamakhyatemple corridor का एक डिटेल वीडियो आने वाला है, तो प्लीज़ आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले हर एक वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। इसके अलावा North East India की नेक्स्ट बड़ी मेगा प्रोजेक्ट है new Jiribam Imphal rail line project. North east India में रेल कनेक्टिविटी को बूस्ट करने के लिए आज कई सारे रेल लिंक पर काम हो रहा है, जिनमें से एक जिरीबम इम्फाल लाइन भी है। यह लाइन बताया जाता है कि 110 किलोमीटर लंबी रेल लाइन है, जिसके अंतर्गत 52 टनल्स, 11 मेजर ब्रिजेस, 129 माइनर ब्रिजेस और 11 स्टेशंस को बनाया जाना है। ऑफिसर्स के अकॉर्डिंग 95% का ऑलमोस्ट वर्क आज के डेट में कंप्लीट हो गई है। उम्मीद है 2023 में ही यह बनकर तैयार हो जाए। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा कि आज के डेट में जो भी बड़े-बड़े अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट आज के डेट में North East India में बन रहे हैं वो सारे कब तक बनकर तैयार होंगे, और एक बार बनते हैं तो कहीं ना कहीं North East India काफ़ी तेज़ी से विकसित होगा, देश की इकोनॉमी में सहयोग करेगी।
यहाँ पर मैं आपको एक डिस्क्लेमर के रूप में बताना चाहूँगा कि इसके अलावा भी आज North East India में सौ से ज़्यादा बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम हो रहे हैं, जिनमें से I I M Shillong, AIIMS Guwahati जैसे अभी रिसेंटली ही फेज़ वन का काम को कंप्लीट कर लिया गया है। फेज़ टू आज भी इन सभी का अंडर कंस्ट्रक्शन है। मैं जल्द ही North East India से रिलेटेड दूसरी और तीसरी पार्ट वीडियो के रूप में जल्द से जल्द लाने की कोशिश करूंगा, जिसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट को कवर करने की कोशिश करूंगा। फिलहाल आज की इस वीडियो को मैं यहीं पेंड करता हूँ। होप ये छोटा सा वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर इंटरेस्टिंग लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।